किसान साथियों नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है देसी किसान पर। मैं हूं चंदन और साथियों आज मैं मिर्ज़ापुर ज़िले के सीखड़ ब्लॉक में हूं। मेरे पीछे आप मक्का का फसल देख पा रहे होंगे। यहाँ पे लगभग एक हेक्टेयर में मक्के की खेती हो रही है और बहुत ही यूनिक वीडियो है मेरे चैनल पे, ऐसा वीडियो नहीं आया था मक्के की खेती के बारे में, पहला वीडियो होगा। मेरे साथ में यहाँ के एक प्रगतिशील किसान है योगेंद्र कुमार जी, जो कि पहले भी मैं इनका बहुत सारा वीडियो चैनल पर डाल चुका हूँ। केले की खेती करते थे, सहजन खेती करते थे, इन सब का बड़ा अच्छा आप खेती देख चुके होंगे। इस समय इस साल यहाँ पे एक हेक्टेयर में मक्का लगाए हुए हैं, तो इनसे आज मक्के की खेती की जानकारी लेंगे। सर का बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे।
नमस्कार।
नमस्कार सर, अपना परिचय बताइए किसान भाइयों को।
योगेंद्र कुमार सिंह, जैसा कि नाम से ही आप बता चुके हैं, योगेंद्र कुमार सिंह खानपुर का रहने वाला हूँ, ब्लॉक सीखड़ है, जिला मिर्जापुर।
जी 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 सर। जी, तो सर आप यहाँ कितने एरिया मक्का खेती कर रहे हैं?
ये हमारा एक हेक्टेयर में मक्के की खेती हमारी हुई है।
अच्छा, तो सर ये कब लगाते हैं इसको, क्या टाइम होता है लगाने का इसको?
देखिए ये मक्का तो आपका मान के चलिए कि दो सीजन में लगता है, और इस समय अगर मान के चलिए तो मक्का जो है सीखड़ ब्लॉक में पूरा मक्के का हब हो गया है।
अच्छा। हम्म। हाँ, हम देख रहे हैं काफ़ी दूर दूर हर जगह लगा हुआ है इस एरिया में।
जी हाँ, और वेराइटी वेराइटी हर सीजन पे एक अलग अलग वेराइटी जो है लगाई जाती है।
अच्छा। जी।
तो अगर जाड़े के मौसम में अगर फरवरी या मार्च में अगर कहें तो बायर का जो है लगाया जाता है, और इस समय जो मक्का लगा है वो जो है बायर का है।
हम्म। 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 तो जो इस टाइम मक्का इस समय लगा हुआ है खेतों में, इसका लगाने का टाइम क्या होता है, किस महीने में लगाते हैं इसको?
जी हाँ, लगाने का समय देखिए पंद्रह मई के बाद, चूँकि अगर पंद्रह मई से पहले लगा देंगे तो गर्मी ज़्यादा पड़ेगी तो फिर दाने नहीं पड़ेंगे।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
कहने का मतलब यह है कि जब ये बालियां निकलने लगें तो उस समय बरसात का होना बहुत ज़रूरी है।
हम्म। अच्छा।
अगर बरसात नहीं हुआ, नमी नहीं मिली तो फिर दाने नहीं पड़ेंगे।
हम्म। ठीक है।
इसीलिए पंद्रह मई के बाद और लास्ट जून तक या जुलाई के प्रथम सप्ताह तक ये जो है वैरायटी आप लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। अच्छा, तो लगाते टाइम किस किस मिट्टी में इसको हम लगा सकते हैं, क्या ध्यान देते हैं, कौन सा मिट्टी सही होता है इसके लिए?
लगाने के लिए तो देखिए कोई फसल हो इसके लिए सबसे पहले अगर ऑर्गेनिक मिट्टी हो तो और बढ़िया है, क्योंकि ऑर्गेनिक लोग कम कर रहे हैं तो मक्के के लिए अगर दोमट मिट्टी अगर हो तो दोमट मिट्टी सबसे उपयुक्त मानी जाती है।
हम्म। ठीक है। जी। अच्छा, तो जब लोग बिजाई करते हैं इसका उस टाइम पे, तो कैसे बिजाई करते हैं?
जी हाँ,
डायरेक्ट सीडिंग ऐसे सोइंग कर देते हैं या सीड से करते हैं, क्या तरीका होता है?
नहीं नहीं, खेत की तैयारी करने के बाद जैसे पलेवा कर दिया, अगर गर्मी में मई में बो रहे हैं तो सिंचाई करेंगे।
हाँ। ठीक। हाँ। ठीक है।
सिंचाई करने के बाद मिट्टी जब पक जाए तो उसकी जुताई करेंगे।
हम्म। ठीक है।
जुताई करने के बाद खेत की जब तैयारी कर लेंगे तो जो रासायनिक खेती करने वाले हैं वो तो सीडिल से बोएंगे, सीडिल से वैसे भी लोग बोते हैं, लेकिन रासायनिक खेती करने वाले डीएपी जो डालते हैं वो उसी सीडिल में नीचे खाद ऊपर भी।
हम्म। हम्म। ठीक है। हाँ। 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 तो कितना मात्रा रखे थी हम एक एकड़ एक, एक हेक्टेयर की बात करें तो कितना बीज कितना खाद रखें?
हाँ, लगभग एक हेक्टेयर में आपको मान के चलिए कि दो बोरी यानी एक क्विंटल डीएपी, ठीक है, और बाकी जो है बीस किलो मक्के का बीज, ये जो है रासायनिक खेती वाले जो करेंगे।
हाँ। हाँ। ठीक है। हाँ। अच्छा। ठीक है।
अगर जो जैविक खेती करने वाले हैं वो कंपोस्ट खाद, वर्मी कंपोस्ट हो, वर्मी कंपोस्ट, नीम की खली या और जो है पोषक तत्व तो वो मिट्टी में मिला करके खेत की तैयारी कर देंगे।
हम्म। हाँ। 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 हम्म।
पलेवा के बाद जुताई के समय वर्मी कंपोस्ट वगैरह डाल करके खेत की तैयारी कर लेंगे।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद बीज की बुआई करेंगे।
हम्म। अच्छा।
बुआई की मात्रा वही रहेगी, एक हेक्टेयर में 20 किलो बीज लगभग लग जाता है।
बीस किलो। अच्छा, तो बुआई के कितने टाइम बाद पानी दिया, कितने कितने पानी देना चाहिए, कितना पानी की आवश्यकता होती है इसको?
जी हाँ। गर्मी में देखिए, ये आप जो किसान है वो खुद समझ जाता है कि हमें फसल को पानी कब चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मौसम ठंडा है तो थोड़ा सा कम पानी लगेगा, लेकिन गर्मी का मौसम है तो उस समय जो है सिंचाई की ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है।
हाँ। ठीक है। हाँ। तो लोग कितना अंतराल पे करते हैं, कितने कितने दिनों बाद?
गर्मी के मौसम में मान के चले कि एक सप्ताह दस दिन, यदि मई में आप बुआई कर दिए हैं तो हाँ उसमें गर्मी ज़्यादा होता है, एक सप्ताह से दस दिन के बीच में हर लगभग एवरेज सिंचाई करनी पड़ेगी, हर सप्ताह दस दिन के बाद।
अच्छा। हाँ हाँ, बहुत गर्मी होता है उस समय। हाँ हाँ। करनी पड़ेगी। ठीक है।
और जो ही बरसात आ जाती है तो इसको सिंचाई की आवश्यकता बहुत कम पड़ती है, या फिर जो है बरसात के मौसम में ज़्यादातर अंतराल पड़ गया, मौसम सूखा पड़ गया, उस समय सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है।
हम्म। हाँ। हम्म।
लेकिन एक बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि जब बालियां निकलने लगें उस समय से लेकर के जब तक बाली परिपक्व न हो जाए उस समय नमी की भरपूर व्यवस्था रखनी पड़ेगी आपको।
जी। हाँ। हाँ। ठीक है। हाँ।
अगर उस समय आप सिंचाई की व्यवस्था नहीं करेंगे, नमी नहीं अगर मिली तो फिर दाना जो है इसमें नहीं पड़ेंगे।
हम्म। अच्छा, मतलब उस टाइम नमी चाहिए, ज़रूरी है एकदम।
हाँ, उस समय नमी चाहिए।
अच्छा, ठीक है।
जी हाँ।
तो जो शुरुआत में बुआई करते होंगे इसको, इसमें खरपतवार आते होंगे, उसका प्रबंधन कैसे करते हैं?
जी जी। तो खरपतवार देखिए, जो जैविक खेती करते हैं उनके लिए तो खरपतवार अगर खेत ऑर्गेनिक हो गया तो खरपतवार की मात्रा बहुत कम आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन रासायनिक खेती करने वालों के लिए वो क्या करते हैं, कोई दवा आती है और अब उसका चूँकि हम रासायनिक नहीं करते हैं इसलिए हाँ पता नहीं है, लेकिन बहुत से किसान हैं कि उसमें जो है वो दवा मार देते हैं तो खरपतवार जल जाता है और मक्के को नुकसान नहीं होता।
हाँ। ठीक। जी बिल्कुल, आप ऑर्गेनिक खेती करते हैं। हाँ। हाँ। मतलब उसे उसको मक्के नुकसान नहीं होगा उससे। ठीक है।
जी हाँ।
तो इसमें कुछ बीमारियां वगैरह आती है, कुछ कीट वगैरह भी लगते हैं?
नहीं, ज़्यादातर इसमें बीमारियां बहुत कम लगती हैं।
अच्छा।
हाँ, कोई वैसा जो है कीटनाशक वगैरह का प्रभाव नहीं पड़ता है। शुरू शुरू में जब गर्मी के मौसम में आप बोएंगे तो कभी-कभी होता है कि इसमें पत्तियां जो खाने वाले कीट हैं वो पत्तियां को खाना शुरू कर देते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ।
तो उस समय जो है आ, हम लोग हैं तो अपना शक्तिशाली जैविक कीटनाशक बना करके छिड़काव कर देते हैं।
जी। हाँ।
लेकिन जो और किसान हैं वो अपना कीटनाशक दवा का प्रयोग करते हैं।
हाँ। स्प्रे करते हैं उसको।
जी हाँ।
अच्छा, तो ये फसल कितने दिन में तैयार हो जाती है परिपक्व तोड़ने लायक?
फसल तो देखिए कहा जाता है दो महीने के लिए, लेकिन दो नहीं, ढाई से पौने तीन महीने या तीन महीने के अंदर जो है, ढाई से तीन महीने के अंदर ये फसल, हाँ हाँ लगभग फ़सल तैयार हो जाती है।
मतलब पचहत्तर से नब्बे दिन लग जाता है। अच्छा तो अभी जो फ़सल यहाँ साथ में खड़ी हुई है, ये कितने दिन का हो गया लगभग अभी?
जी हाँ। ये लगभग सोलह मई को इसकी बुआई हुई थी, सोलह मई को।
सोलह मई को, सोलह जून, सोलह जुलाई, दो महीने मतलब हो गया सत्तर दिन लगभग।
सत्तर दिन हो गया, अब वहीं एक सप्ताह लगभग मान के चलिए कि और जो है लगेगा।
तो हाँ।
क्योंकि आप देख रहे हैं, इसमें अभी देखिए गुआ गुआ जो है, अभी सफ़ेद है, इसमें उससे थोड़ा सा पीलापन आ गया और इसमें देखिए ये बिल्कुल सूख गया।
जी। हम्म। जी। ये लगभग तैयार है लगभग। अच्छा।
तो लगभग अब यही एक सप्ताह में बालियाँ तोड़ने लायक हो जाएँगी।
तो हमें कैसे पता होगा फ़सल तैयार हो गया कहीं कच्चा है? कैसे?
बस यही बालियाँ से जो एक हुए हैं, इसको देख करके आप जो है अनुमान लगा लेंगे।
हाँ। मतलब यदि ये सूख गया है मतलब तैयार हो गया है।
ये सूख गया है तो समझिए कि हमारी जो है बालियाँ तैयार हो गई हैं।
हाँ।
आप इसको खोल करके देखेंगे तो इसमें दाने पड़ गए होंगे।
तो अच्छा जी जी। तो कितने दिनों के बाद इसमें घुए आ जाते हैं? इसमें बालियाँ कितने दिन में आ जाती हैं लगभग?
लगभग वही मान के चलिए कि डेढ़ महीने के बाद
तो एक पौधे में कितनी बालियाँ हमको मिल जाएँगी लगभग?
एक पौधे में दो बालियाँ मिलती हैं, लेकिन यदि पौधा स्वस्थ है तब तो दोनों बालियाँ आपको भरपूर दाने मिलेंगे, लेकिन अगर पौधा कमज़ोर है तो एक बाली में स्वस्थ पूरे दाने मिलेंगे, दूसरी में कम मिलेंगे या नहीं भी मिलेंगे।
हाँ। ठीक है। हाँ। हाँ। थोड़ा कमज़ोर रहेगा। अच्छा यदि हम इसके पैदावार की बात करें तो लगभग एक हेक्टेयर में कितना पैदावार मिल जाता होगा?
एक हेक्टेयर का मतलब है कि देखिए, अब वैसे तो हमने चूँकि कैलकुलेशन पूरा तौल नहीं किया है, लेकिन एक आंकड़ा बता रहा हूँ कि पचास से सत्तर बोरा, एक बोरे में लगभग सत्तर अस्सी किलो जो है आ जाता है, तो एक बीघे में पचास से सत्तर बोरा जो है उत्पादन होता है।
नहीं अंदाज़ा लगभग। हाँ। हाँ। ठीक है। सत्तर बोर। अच्छा ठीक है।
और हेक्टेयर में उसका कैलकुलेशन आप कर लीजिए, हाँ चार गुना कर लीजिए।
चार गुना उसका कर लेंगे हम। ठीक है। क्या अच्छा मार्केट में क्या रेट मिलता है? कहाँ इसको सेल करते हैं आप लोग?
मार्केट में स्टार्टिंग में अगर मान के चलिए, ये भी सीजन देखिए, सीजन वाइज डिपेंड करता है।
हम्म।
अगर जैसे बरसात के मौसम में तैयार हुआ, अगर बरसात का मौसम है, बरसात हो रही है, मौसम जो है नॉर्मल है, तो इसका डिमांड बढ़ जाता है।
हम्म। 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 अच्छा।
अगर मौसम सूखापन हो गया, गर्मी पड़ने लगी, तो फिर इसका रेट कम हो जाता है।
जैसे इस साल है। हाँ। जैसे इस साल है वैसा मौसम।
चूँकि हाँ जी हाँ, गर्मी में इसको लोग कम पसंद करते हैं, लेकिन मौसम जो है नॉर्मल होता है तो खाने वालों की संख्या बढ़ जाती है।
हम्म। जब बढ़ जाती है।
तो एक एवरेज मान के चलते हैं हम कि सात आठ रुपये से लेकर के चौदह रुपये किलो तक इसका मार्केट वैल्यू मिल जाता है।
हाँ। बिक जाता है आराम से। तो खेत से ही बिक जाता है यहाँ व्यापारी आते हैं कहीं ले जाना पड़ता है?
नहीं, यहाँ तो व्यापारी भी आते हैं।
हाँ।
वैसे अगर आपका विचार है तो आप लेबर लगा के तोड़वाइए। यहाँ से गाड़ी, कई गाड़ी वाले हैं जो कि यहाँ से हाँ भाड़े पे जो है लेके जाते हैं मंडी में।
मंडी में लेके जाते हो। अच्छा।
मंडी में आप बेचिए, मार्केटिंग की कोई समस्या नहीं है।
ठीक है। मार्केटिंग की समस्या नहीं है।
जी हाँ।
अच्छा आपका ये वीडियो देख के और किसान जो शुरू करना चाहे मक्के की खेती तो और किन बातों का ध्यान रखें आपकी तरफ़ से?
और किसान भाई ये है कि हम बताना चाहेंगे कि पहले जैसे हम लोग देखते थे ना कि मक्के जो देसी वैरायटी होती थी वो केवल बरसात में बोई जाती थी और एक ही फसल के ऊपर लोग डिपेंड रहते थे, ठीक है।
जी बिल्कुल। हाँ।
लेकिन अब मक्के की कई वैरायटी आ गई है और हम समझते हैं कि उस समय मार्केट का जो इसका डिमांड था वो कम था, पहले की बात बता रहा हूँ।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन आज के परिवेश में जो मोटा अनाज चल रहा है, मिलेट्स, और आजकल जो पोल्ट्री फार्म चल रहे हैं, इसलिए मक्के का डिमांड बहुत बढ़ गया है।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ कि पोल्ट्री में भी चला जाता है, चारा के लिए चला जाता है।
कोई भी किसान अगर कहे, जी हाँ, मक्के की चारा जो है, चारा में पोल्ट्री फार्म वगैरह है या पशुओं के चारा में है, गाय भैंस के चारे में है, तो इस समय जो है मक्के का बड़ा अच्छा डिमांड है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और हम समझते हैं कि लगभग गेहूं से ज़्यादा रेट इसका मिल जाता है।
अच्छा।
मक्का कम से कम बाईस चौबीस रुपया किलो से कम नहीं, अगर एवरेज माने तो गेहूं के बराबर रेट है और गेहूं से ज़्यादा उत्पादन देता है।
हम्म। अच्छा, बहुत सही। ठीक है सर। तो साथियों हमारी ये मुलाकात थी योगेंद्र जी से, जो कि मक्के की खेती इस साल किए हुए हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो। यदि वीडियो अच्छा लगा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।